आज के नकसलवादी आंदोलन का मतलब सिर्फ माववादी नहीं, CPI ML जैसी पार्टियां भी अपने आपको नकसलवादी कहने में गर्व महसूस करती हैं, इसमें मैं भी शामिल हूँ। ये कहना नकसल आंदोलन के जनक चारू मजूमदार के बेटे अबजीत का है। इनकी सबसे बड़ी आइडेंटिटी ये है कि ये नकसल आंदोलन के जनक स्वर्गी चारू मजूमदार जी के शुपुत्र हैं। नकसल आंदोलन के सुरुवाद सिलीबुडी से बमुस्किल 20-25 किलोमेटर के दूरी पर एक छोटे से कस्वे नकसल बाडी से हुई थी उन्नीस चुका है आंदोलन कि ये अपने पिता जी के साथ इनका भी काफी समय बिता है मैं उस दोर की आदों को इनसे साध्या करना चाहता हूं आप लोग भी सुनिए हैं तो सबसे पहले आप ये बताएगे कि जिस परपच से नकसल आंदोलन के सुरुवात हुई थी क्या वो परप आज तक हर हुआ या यह जो नकसली संगठन है वो उस दिसा में ले जा रहे हैं बाबो जी के लड़ाई को देखिए हमारे सोच में जिस मुद्दे को लेकर जैसे जिसको आप नकसल बात करते हैं हम नहीं समझते कि यह अलग से कुछ है नहीं अगर पूरे दुनिया के कामिन मिस्टर अनलोन को अब देखिए हमारे देश की कामिस्टर अनलोन की जो पनंपरा रही उसी के साथ साथ ही एक लीफ फ़रवर्ड के रूप में लुप नकसल बाडी में जो किसान अभुथान रहे और यह गटी थी और इसका तो एक तो एक तोस मुदाज है वो तो हैप्स औ बाड़्ण के अंदर जो आपका बर्ग जो संगस है इसंगर्ष को टीखा करें अवंफ एक समानता के रूप में एक सोचलिस्ट जो एलिटरियन इन धे जा समानता है समानत को लानिके लिए किसान की शंगषान जो संगष्ण संगः में बनाना संगष्ण करना उसको नक्सालांदोलून का पीछे सबसे बड़ी रूप था और उन्ने नो में 1966 को आप 67 के बाद बताएं 66 में आप देखे कि बंगाल में भुखमरी से लोग मर रहे थे एक जैसे है फामीन जैसे बहुत ही खाद शंकत पैदा हो गया था और हमारी हिंदुस्तान में जो सतंदत आई है 1947 में तो ये दुल्भाग की बात है कि उसके बात 20 साल के अंदर 1947 तो 1967 जो लोग हमारे सबसे बारी रूप में भाग बाग गिये थे वो हमारे देश के किषान हमारे देश के मजदूर हमरे देश के गरीब आद में लेकिन उनके साथ एक विशाज ग्वात जो हुई इसका जानकारी इसका अंदर से दिखना ये उनके पास आ गया था कि भई किसानों के खास करके जो सरकार ने हमारी जो करना था जो नया भारत के निर्मान होगा उसमें किसान की भागीदारी वो जो काम करेंगे उसका अच्छी रूप में उसका दाम मिलेगा वो अपना जी सकेंग तो प्र यह नहीं था बीग आंदार परिवार से अपर यह तो फिर यह दोनों के लाघाए कहां से यह जबींदार परिवार नहीं है एक जौदर के रूप में जबींदार बेन लग है यहां तो नौर्प्र में ऐसे ही जमिनार अपो मिलेगा नहीं ौ cooking ौrás टादीवनेमें आपको जह सबीन्हूंदाली उनम्हादी टो सबीоту व्मजीजिस'twang कें चारमाजुमधार जीने अपनाय नहीं ौन केंकि चारमाजुमधार जीने जब नाजरिती पट квар LIKE बेगा कोंटने थे थे। एक राफ्ना तेविष और शलीज हम दाया नहीं है? मेर पीता जी पढ़ एप अब देखे निन देखे जिए नाइटें फ़र्टी फाइटी शिक्स फ़र्टी थी का असपास तब बंगाल में ते भागा अन्डरों जो किसान मांग किया थे कि जब हम जो हम फेला रहें इसी में त्री फोर्थ भाग तो हमको मिलना है जो एपसंट तो बाहर रहते हैं काम नहीं करते हैं तेकिन उठा के लेकर जाते हैं जो अपना प्राइविट आजमी है उसको आप लोगो क्या दुस्वारिया जहले पड़ती थी एक छोटे छोटे आप लोग रहे होंगे आपके मा रही होंगी भाई पर बहुत कुछ जहलना पड़ा इस मेरा पीताजी पहले सही जो हम छोटे थे मेरा जनम 1960 में हुआ है तो 1962 में चीन के साथ जो सिमांत संगर्स 1965 में पकिस्तान के साथ यह सब बारी में हर वार हमारे पीताजी को पुलिश उठा के जल में डालते थे तो हम छोटे से ही इसको देख आदत बन गया था लेकिन हम कभ कोई हमारे पीताजी के खिलाफ हमारा कुछ अंदर में आगया है वह यह तो क्या है बाकी का पीताजी से जा सह पल्सक्राजी से लिफ नहीं है लेकिन Pharise चोटें से हमारा जो मानने लेग है तेखने। और पीताजी तेख थे नहीं हमारे पूलिस के साथ हम तो हम सोच्छा हम तब सिक्स्ट्य स्ट्राइब नगी इस प्रण घ्रोड़ा इस लोगजे गाए तु करह लेंगे लाधी नवगजेंगा नवेंगे लेखासी नवगजे लेंगेखेंगेट। सब्सक्राइब गुता साहट नवगजे इस लिए कि पार्टी को वे भारत सायो करते हैं अब उसी वास से नाइटे बशियल मेरा फिताजी को मार दिया गया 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 तो यह जो वे रेट था, अपिरियद में पूलिस ऑन्हे एंडेट, मेरे माता जी एक थार अबला करते थे थे तो चोड़े थे वह जोड़ेच मोगी जोड़ेच ही जाल है अब जोड़ेया है टो बहुती छोड़े डहें जोड़ें एग जो जाने मिलाएं आप मिलेह लएगाँ एक कर दों हो और है, हम समझंग है कि अगर एज ऐको से ही यहाँ सांगर्स में अम्हाग जाला जाए लूह। यह। जा भी इसको इՅ कि खिलाब भी ते इसको उपनी और हम बाद्वे के है वहुछ्छी माण को बादि तो नहीMP कciónट को अवारी माताजी हैं देन अग एफ एक सिलिवडी रचाणी थे जह एग जहा एक फूलिस सकष्कोर में तवे पाज़ी, परेक्थ। नाग हो जए प्यार नहीं का जच तुर्छी । और दिसमियगाना विट आप करमा था और खच scoring रहत पर ते खरी कोई ज़ाएं दानरख करते हैं, आपको खका रहते है निए अगली завच कर लिए इन आधा भारा ऑर बहुत हमन चैना जाया गाना आप कोई अW難 करें में आटरेखो जिवीत रहे और अंत में उनकी भी जो आज का नक्सर मुवम्मेंट है इसको लेकर हतासा सामने आई यह आनक बात था देखिए आज की नक्षा लांदुरून को आप लोग सोचते हैं कि वह माववादियों क्या दूरून है जो आप कहें कि जो पैल रहा है जिसके खिलाब हर स तो यह उनको मानना पड़ रहा है कि कुछ है पहले तो वो कहते थे वही नक्सालबाद को मुवकर के फिक लिए है को है इसको मानना पड़ा एक बात है दूसरी बात है कि सट्र दिशिवदी के जो अंदूरून रहा उसमें एक बहुत बड़ी तादातों में जनता की को अंदूर्स को हम ने लानी की कोशिष उसमें किसान अंदूरून की अपले रूप में खड़ा करने में अज़ लूबरी रहा आज अगज के उनके लिए थोगवग है दो बातों में अलग है यह तो आपका पोलिटिकल डिस्कोर्स में हमको जाना बढ़ेगा मुझ उनकान लेकिन कानु जी को जो था वो था कि वह अपने आप भोष्णा की थी आपने अपने आप भोष्णा की थी 1967 के बाद, 1969 में जो पार्टी बना तो 22nd April अव्लादे में रेलिच लैनिम का जनम दीन बना जाता है अव्लादे में पार्टी बना और उसका जो घोष्णा को कानु जी नहीं बताय कि अभी 22nd April को अव्लाद नया पार्टी बना है सिप्या यहां लेकिन बाद में हम देखे कि कानु शन्याने चार्मुजंदार मुजर जाने के बाद, हत्ता होने के बाद, जब रहे तो वो जेल म जेल से ही इसको खिलाब ओने लेकिन ना हुगा है इसका सबसे बड़ी जिम्मेदार तो चार्मुजंदार जीजी है यह तो हो नहीं सकता कामनिस पार्टी के अज़ने के एक सेल्ल कमिटी था, एक वालिट बोलो था, हाथ जगा कानु सेम्नाम थे, तो अभी कोई निन्ने ज मतलब यह है सर कि जो जिस आंदोलन की सुरुवात हुई क्या वही आंदोलन आज तक चल रहा है कि लोग भटक गया है नहीं चल तो रहा है चल तो रहा है ऐसा नहीं कि आपको उसी आंदोलन को सिर्फ बाववादियों के अंदर देखने के कोशिश करें उसके बहार जाईए दो बात बहुत महत्पून है एक तो है कि जन्ता को उसी रूप में नहीं है उसी बड़ा समर्थन अभी तक हम व्राफ्त नहीं हुए यह हकीकत है जिस गरीब गुर्बों की लड़ाई रणने की बात करते हैं और नक्सलानोलन में नक्सली हिंसा में जिनकी हत्याएं होती है वो तो गरीब घर से ही आते हैं हम उस अधिया के पक्षदं नहीं है लेवी वसुले का एक माले कि राष्ट्र है राष्ट्र आपको कुचलने चाहें तो आपको हतियार से ही उसका मुकबला करना पड़ेगा अलग बात है कि अप गरीब गुर्वों को माल रहे हैं हम उसके स जैसे कि आज हो रहा है अब जनादुल उन में देखिए तो इतनी वड़ी तदातों में किसान रास्ता पकड़ लिया है इनको आप क्रांती के दिशा में लाना ये हमारा फज मनता है या अलग है और आप कहीं पे रहके रहके जंगल में गुंते आप कोई हतियार लेके किसी लोगों मार रहे हैं ये कोई ऐसा नहीं है आज तक ज्यादा तर जो भी नक्सली मूमेंट चल रहा है कि जो दिखाई पड़ रहा है जो नहीं दिखाई पड़ रहा है वह अनग वात है वैचारी करांती की लेकिन जो दिखाई पड़ रहा है कि लेवी वसुलना गरीबों को सब्स थाना जिनके खिलाब यह चुरू हुआ था कि नहीं गरीबों के लिए जिनके लिए सुरू हुआ था राज पुरी तरीके संदव हैं कानुदा भी बाद में बोले यह आंदोलन बहट रहा हमी हम भी बोल रहे हैं कि भटक नहीं रहा यह अलग से कि एक मने तबके हैं इसको अपरांथी किरो के संग्यादी जा सकती है क्या अलग से अगठी नहीं हम मानते हैं कि मावबादियों को अबर आपको प्रोग्रम को देखे तो क्रांथी कारी प्रोग्रम है ऐसा नहीं कि नए रूप में जो जिसके जिसके अपमान सहना पड़ा जि इस अपरे जा झगाने क्याँ नहीं है कि तो जो कि अपम नहीं धिया विखे जिदित को जाए उड़ांटी कि लिहां कि नेजितने एक तो गड़कर के हैं जहां कि हम देखे ऐ भडका है इसी रूप में कि कहीं पर कोई डिव्लोपेंट के काम है उसी प犹ड़ाप लो वो कर तो यह वारा कहीं के कहीं पे कोई बड़े कॉर्परेट के साथ भी तालमिल बन गया है लेकिन यह सब डेविएशन्स है इस डेविएशन्स को देख के ही एकदम पुरा कह देना कि भई यह एसेंस में ही ऐसा है यह एकदम नहीं है तो लेकिन मैं जो कह रहा था कि अब जन को нагकारी हों तो आप सै यह एकर जनकारी हो अफ शटता है कि वह जानकारी हो कि अपो भी एल्एल जेकर आप प्रोग्रम क्या है तो ऒरहां कि दिल्य कर्हाएं कि एलोगों क्या करना च collar अंधर अधी सो इसलिए मैं कहा रहा हुआ कि कही भटक तो लेगा थे उनका पुदेश से वह अपनी बादेशने बारे बादें के बारे बारे जादा नहीं बोलेगे लेकिन हम समझते हैं कि नेशन्स यह कांधिकारी है लेकिन हम उसका जो तैक्टिकल्स-लाइब है तैक्टिक्स में उनका कि अधियार्बन गुठे में जाके होगा नहीं इसको अलएक से आपको पॉलिटिक्स को पॉपुलर बना नहीं यह जो बने चुनावती है उनके सामने हम इसी लिए समझे है कि इंको वो सोचने लगे हैं स्थी बदल रहा है उसमें जरूर सोचने लगे हैं और इसका तोरा अब चार्थ चार खंट को देखें आप अन्रपुदेश में ज्यादा तौर पर अब कार्पुरेट लूट हो रहा है एक डम सरासर लूट हो रहा है और इसमें गाओं के गाओं तीन सो गाओं को जला दियों ज़ा दियों संग्विधान को मानते हैं गए लोग ज़रू मानत अब इतना तक जा रहा है कि मनुस्रिती को मनुस्रिता को संग्मिधान क्यों न बनाया जाए तो अगर ये रैडिकल नेगटिव रैडिकल रूप में कर रहे हैं तो अगर कोई सोचे कि संग्मिधान को पलक्ता भी ज़रूरी है और जन्बादी बनाना है तो इसमें हम गलत क हम नहीं सोचते हैं कि ये गलब बात है हम नहीं सोचते हैं ठीक धन्यबाद मुझमिधाब जी हां सुस्क्राइब